हाय फ्रेंड्स, मैं आकांक्षा शर्मा जी के विद आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम मध्य प्रदेश कला संस्कृति के सुपर डुपर प्रश्न पढ़ने वाले हैं। अभिलेख और शिलालेख से संबंधित फटाफट प्रश्न करेंगे। आपको आए तो आप लोग भी जो आंसर आता है उसका रिवीजन कर लीजिए, जो नहीं आता है उसको लिखकर नोट डाउन कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उदयपुर व भक्तर से किस वंश के शासक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं? उदयपुर और भक्तर से। तो उदयपुर और जो भक्तर नाम की जगह है वहाँ से नरवर के जो यजुपाल वंश है, शिवपुरी का जो क्षेत्र है वो नरवर कहलाता था। तो जो नरवर का यजुपाल वंश है वहाँ के जो उदयपुर और भक्तर उस वंश के शिलालेख उदयपुर और भक्तर से प्राप्त होते हैं। अगला क्वेश्चन है, नरवर, बड़ौदी, भीमपुर से यजवपाल वंश के किस शासक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं? नरवर, बड़ौदी, भीमपुर से आसल देव के अभिलेख प्राप्त हुए हैं। ये भी याद रखिएगा कि जो आसल देव हैं वो यजवपाल वंश के हैं। अगला क्वेश्चन है, रेशम बुनकरों की श्रेणी की जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? दसपुर, प्रयाग, एरन या हाथी गुम्फा। तो रेशम बुनकरों के बारे में जो वर्णन मिलता है वो मंदसौर में एक दसपुर शिलालेख है, वहाँ से मिलता है। तो रेशम बुनकरों की श्रेणी की जानकारी कहाँ से मिलती है? दसपुर शिलालेख से मिलती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम क्या है? कांकड़ाम, बैतवती, वेशनगरी या दसपुर। विश्व प्रसिद्ध सांची का जो प्राचीन नाम है उनका नाम है कांकड़ाम। क्या बोलते थे सांची को? कांकड़ाम भी बोलते थे। और सम्राट अशोक जो कि मौर्य वंश के शासक थे उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। मौर्य शासक अशोक ने सांची का स्तूप का निर्माण कराया था, उसका प्राचीन नाम कांकड़ाम था। अगला है, कलचुरी वंशीय अंतिम शासक त्रिलोक्यमल के अभिलेख मध्य प्रदेश के किन स्थानों से प्राप्त हुए हैं? ये याद रखिएगा, कलचुरी वंश का जो अंतिम शासक था वो त्रिलोक्यमल था, यहाँ से ये भी याद रखिएगा। और इसकी जो शिलालेख मिले हैं वो धुरेटी और रीवा से प्राप्त हुए हैं। कलचुरी वंश के अंतिम शासक त्रिलोक्यमल के अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं? धुरेटी और रीवा से प्राप्त हुए हैं। अगला है, लौंजी स्तंभ लेख किस वंश के शासक से है संबंधित है? बालाघाट में है लौंजी स्तंभ, ये किस वंश के शासक से संबंधित है? तो जो लौंजी स्तंभ है वो देवगिरी के यादव वंश के शासक से संबंधित है। किससे है? देवगिरी के जो यादव वंश के शासक है उससे संबंधित है लौंजी स्तंभ लेख। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले से प्राप्त हुए अभिलेखों से 10वीं शताब्दी के गुहिल वंश की उपस्थिति के साक्ष्य मिले हैं? गुहिल वंश की उपस्थिति के साक्ष्य मिले हैं मंदसौर जिले से। कहाँ से मिले हैं? गुहिल वंश की उपस्थिति के साक्ष्य मंदसौर जिले से मिले हैं। मंदसौर जिले से मिले हैं गुहिल वंश की उपस्थिति के साक्ष्य।
अगला है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान से कच्छप घात वंश से संबंधित अभिलेख अभी प्राप्त नहीं हुए हैं? देखो कच्छप घात वंश ग्वालियर से भी, तो चंबल एरिया है वो कच्छप घात वंश का क्षेत्र रहा है। शिवपुरी से भी मिले हैं, नरवर से भी मिले हैं। टीकमगढ़ से कच्छप घात वंश से संबंधित शिलालेख प्राप्त नहीं हुए। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे WhatsApp group, Telegram, Facebook, Twitter का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपने नहीं ज्वाइन किया है। 6260190944 ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव नहीं कराया तो हाई लिखकर सेव करा दीजिए। मेरे जितने भी वीडियोस MPPSC prelims तक आ रहे हैं उनकी सभी PDF जो हमारे MPPSC prelims का पेड ग्रुप है और टेस्ट ग्रुप है जो कि आपको टेस्ट सीरीज़ और नोट्स लेने के साथ मिला है, उस पर मैं आपको पहुंचा दूंगी। मध्य प्रदेश में किस स्थान पर अशोक के अभिलेख प्राप्त नहीं हुए हैं? देखो सांची से प्राप्त हुए हैं, रूपनाथ से भी प्राप्त हुए हैं जो कि कटनी में है, दतिया के गुर्जरा से भी प्राप्त करे हुए हैं, नीमच के कानाखेड़ी से प्राप्त नहीं हुए हैं। हालांकि ये पुरातात्विक स्थल है और आपसे पूछ सकते हैं कि ये कानाखाड़ी मध्य प्रदेश के किस जिले में है? कानाखेड़ी तो नीमच जिले में है कानाखेड़ी। अगला है, किस वंश से संबंधित अभिलेख सांची से प्राप्त नहीं हुआ है? मौर्य वंश से संबंधित प्राप्त हुआ है, सात वंश से संबंध भी प्राप्त हुआ है, गुप्त वंश से भी प्राप्त हुआ है, वर्धन वंश से संबंधित जो अभिलेख है वो प्राप्त नहीं हुआ है। किससे? वर्धन वंश, पुष्यवर्धन वंश, पुष्यवर्धन जो थे उन्होंने इसकी स्थापना की थी और हर्षवर्धन जो थे वो यहाँ के सबसे बड़े शासक थे। मध्य प्रदेश में प्राप्त हुए अनेक वंशों से संबंधित अभिलेखों के संबंध में असत्य कथन पर आपको विचार करना है। पहला है, संपूर्ण मध्य प्रदेश में गुप्त लिपि से संबंधित अनेक अभिलेख प्राप्त हैं, बिल्कुल सही है, जो गुप्त वंश की लिपि थी। दूसरा है, गुप्त संवत 320 के अनुसार पश्चिमी मालवा पर बल्लभी के मैत्रकों का शासन था जिनके द्वारा गांव का दान किया था, ये भी सही है। तीसरा है, परमार शासक जयसिंह जो कि राजा भोज का पुत्र था, विक्रम संवत 1112 दर्ज ताम्रपत्र उनका जो ताम्रपत्र है वो मानदाता क्षेत्र से प्राप्त हुआ था जयसिंह का, ये भी सही है। मध्य प्रदेश में प्रथम द्वितीय शताब्दी के मध्य ब्राह्मी लिपि से संबंधित अभिलेख प्राप्त हुए, ये गलत है क्योंकि इसके पहले ही से प्राप्त हो गए थे। अगला है, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन करें। मौर्य वंश में ब्राह्मी लिपि की शिलालेख कारी तलाई, खरवई, लालपुरा, सांची, पनगुड़िया से प्राप्त हुए, बिल्कुल सही है। दक्षिण के सातवाहन वंश का एक अभिलेख सांची में पाया जाता है, ये भी सही है। मध्य प्रदेश में कुषाण वंशी दो अभिलेख सांची, वशिष्ठ तथा जबलपुर भेड़ाघाट से प्राप्त हुए, ये भी सही है। इंडो ग्रीक शासकों के अभिलेख एरन सागर से प्राप्त हुए हैं, ये वाला गलत है। इंडो ग्रीक शासकों के शहडोल से प्राप्त हुए लेकिन सागर से प्राप्त नहीं हुए हैं।
मध्य प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रकूट वंश से संबंधित अभिलेख प्राप्त नहीं हुए? राष्ट्रकूट वंश जिसकी स्थापना दंती दुर्ग ने की थी, इसके जो अभिलेख हैं सतना से प्राप्त हुए हैं, बैतूल से प्राप्त हुए हैं और मंदसौर से प्राप्त हुए हैं। धार जिले से राष्ट्रकूट वंश के अभिलेख प्राप्त नहीं हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, रखेथरा में स्थित विनायक पाल का अभिलेख किस वंश के साम्राज्य की पुष्टि करता है? गुर्जर प्रतिहार वंश के साम्राज्य की पुष्टि करता है। किसकी करता है? गुर्जर प्रतिहार वंश के साम्राज्य की करता है। चंदेल वंशीय शासक धंग द्वारा प्रतिहारों की अधिकाधीनता स्वीकार किया जाना किस अभिलेख में बहुत इंपॉर्टेंट है? चंदेल वंश का जो शासक था धंग, उसने प्रतिहारों की अधीनता स्वीकार कर ली थी। ये भी आपसे पूछ सकते हैं, चंदेल वंश के किस शासक ने प्रतिहारों की अधीनता स्वीकार की थी? तो धंग ने की थी। और वो किस अभिलेख द्वारा ये प्रमाणित होता है? खजुराहो अभिलेख द्वारा ये प्रमाणित होता है। फ्रेंड्स, ये मेरा MPPSC prelims का प्रैक्टिस सेट है, यूनिट वाइज ये प्रैक्टिस सेट है, नए सिलेबस के अनुसार है। इसको आप टेस्ट सीरीज़ भी बोल सकते हो, इसको आप प्रैक्टिस सेट भी बोल सकते हो। 11,000 MCQ का एक प्रैक्टिस सेट है। हर प्रकार के टॉपिक जो सिलेबस में दिए हैं उसके हर प्रकार के प्रश्न इसमें कवर किए गए हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग, टॉपिक के अकॉर्डिंग, यूनिट के अनुसार इनको तैयार किया गया है। 11,500 प्लस MCQ है, हर यूनिट के 1000 प्लस प्रश्न है, जिसमें यूनिट 6, यूनिट 1, यूनिट 10 और यूनिट 5 के कम से कम 1600 से 1700 MCQ हैं। तो बहुत ही शानदार है ये। 499 की सॉफ्ट कॉपी है और 1399 प्लस 70-90 रुपये में इसकी हार्ड कॉपी है। इसको परचेस कर सकते हैं। साथ में अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा मेंस का पेपर 4 तैयार हो चुका है। हैंड रिटन प्रश्नोत्तर श्रृंखला में संपूर्ण टॉपिक, संपूर्ण सिलेबस, इसके बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। हैंड रिटन प्रश्नोत्तर श्रृंखला में तैयार हो गया है, 7 नंबर, 11 नंबर और 2 नंबर में। तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। ये जो मेंस का पेपर 4 है उसमें आपको टोटल 4 बुकलेट मिलती है। इस प्रकार के मेंस के नोट्स आपको मिलते हैं, इस प्रकार के फ्लो चार्ट, डायग्राम सहित ये दिए जाते हैं। सेम यही पूरा रहता है, उसमें इंट्रो, निष्कर्ष, विषय वस्तु सब कुछ दिया रहता है। तो पेपर 4 तैयार हो गया है, आप ये पेपर 4 परचेस कर सकते हैं MPPSC mains का। और अब इसके बाद समाजशास्त्र तैयार हो रहा है। ये इस प्रकार की बुकलेट आपको दी जाती हैं, ये इस प्रकार की वो 2 मार्कर आपको दिया जाता है। इसके अलावा ये हमारा MPPSC prelims का पैकेज है। MPPSC जो प्रीलिम्स है उसमें आपको टोटल 10 बुकलेट मिलती हैं। 10 बुकलेट बहुत शानदार हैं। जैसे कि सिलेबस 10 बुकलेट में बटा हुआ है, 10 यूनिट में बटा हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग ये 10 बुकलेट तैयार की गई हैं। बहुत ही सरल भाषा में फ्लो चार्ट से, डायग्राम से, मैप द्वारा इनको कवर किया है। तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। हस्तनिर्मित मानचित्र, सारणी, पैराग्राफ, बुलेट फॉर्म एवं फ्लो चार्ट का इसमें उपयोग किया गया है। तो आप इसको परचेस कर सकते हैं।
अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन करने से पहले अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं 6260190944 पर। अगर आपको नोट्स नहीं भी लेना है तो भी आप अपना नंबर इस नंबर पर सेव करा दीजिए, ताकि आपको स्टेटस के थ्रू भी जैसे ही एग्ज़ाम पास आता है तो हम स्टेटस के द्वारा भी बहुत सारे क्वेश्चन तैयार कराते हैं, तो वो स्टेटस पे भी अपना नंबर सेव करा दीजिएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Insta का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। <clears throat> पहला पॉइंट है, मध्य प्रदेश में चंदेल वंश का प्रारंभिक अभिलेख हर्ष का प्राप्त हुआ है। अगला सही है। चरखारों में देव वर्मा का ताम्रपत्र तथा कुंडेश्वर से चंदेल शासक विद्याधर का हुआ है, ये भी सही है। <clears throat> मध्य प्रदेश में चंदेल शासक मदन वर्मा के 6 अभिलेख बिल्कुल सही है। परमार्दी देव के 7 अभिलेख, ये भी सही है। और त्रिलोक वर्मा के 7 अभिलेख और वीर वर्मा के 8 अभिलेख प्राप्त हुए, तो ये सभी सही है। चंदेल शासक भोज वर्मा के शासन के 3 अभिलेख अजयगढ़ और बहमनी से प्राप्त हुए, ये गलत है। राजा भोज के जो अभिलेख हैं वो बहमनी से प्राप्त नहीं हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदू नेपोलियन नाम से प्रसिद्ध वह कलचुरी वंशीय शासक कौन था जिसके 4 अभिलेख मध्य प्रदेश से प्राप्त हुए हैं? उसको कर्ण बोलते हैं। कर्ण को हिंदू नेपोलियन बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ सकते हैं आपको कि हिंदू नेपोलियन किसको बोला जाता है, तो कर्ण को बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरी के कलचुरी शासकों के मध्य प्रदेश में प्राप्त हुए अभिलेखों के बारे में चर्चा करें। पहला है लक्ष्मण द्वितीय का कारी तलाई अभिलेख स्पष्ट करता है कि उसने कई राज्यों पर अधिकार किया और त्रिपुरी उनके द्वारा उनके समय बुरे वक्त से गुजरा, सही है। कौकल्य देव का गुर्गी शिलालेख स्पष्ट करता है कि साम्राज्य की खोई समृद्धि वापस प्राप्त करने के अनेक प्रयास किए गए, ये भी सही है। तीसरा है गया कर्ण का करण अभिलेख स्पष्ट करता है कि कलचुरी साम्राज्य की समृद्धि फिर से नहीं लौटाई जा सकी है, ये गलत है। गया कर्ण का कर्णबेल अभिलेख यह स्पष्ट न कलचुरी के बारे में नहीं बताता है। चौथा है गांगेयदेव के मुकुंदपुर और पियावन अभिलेख स्पष्ट करते हैं कि अब तक के कलचुरी शासकों में गांगेयदेव सर्वाधिक शक्तिशाली था। ये क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि कौन सा अभिलेख ये बताता है कि गांगेयदेव सर्वाधिक शक्तिशाली था, तो वो पियावन अभिलेख बताता है। अगला है एरन से प्राप्त अभिलेख किस वसंत वंश के पतन को प्रमाणित करते हैं? जो एरन से प्राप्त शिलालेख हुए हैं वो गुप्त वंश, एरन वंश से जो शिलालेख प्राप्त हुए हैं वो गुप्त वंश के पतन को बताते हैं कि गुप्त वंश का पतन किस प्रकार हुआ है। अगला है मध्य प्रदेश के औलिकर वंश के अभिलेख किन क्षेत्रों से प्राप्त हुए हैं? जो औलिकर वंश है वहाँ के जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं वो मुरैना, मंदसौर और राजगढ़ से प्राप्त हुए हैं। अगला है किस अभिलेख में उल्लेखित किया गया है कि औलिकर वंश हूणों से यशोधर्मन के काल में स्वतंत्र हुआ है? मंदसौर शिलालेख में। मंदसौर शिलालेख में उल्लेखित किया है कि औलिकर वंश हूणों से यशोवर्धन के काल यशोधर्मन के काल में स्वतंत्र हुआ है। औलिकर वंश हूणों से स्वतंत्र हुआ है किसके काल में? यशोधर्मन के। किसमें लिखा है ये? मंदसौर के शिलालेख में। राघौली से प्राप्त ताम्रपत्र किस वंश से संबंधित है? शैल वंश से संबंधित है। राघौली से संबंधित ताम्रपत्र शैल वंश से संबंधित है। अगला है जूरा शिलालेख राष्ट्रकूट वंश के किस शासक की बुंदेलखंड क्षेत्र पर विजय को बताता है? राष्ट्रकूट कृष्ण तृतीय। जूरा अभिशिलालेख जो है वो किसको बताता है? राष्ट्रकूट कृष्ण तृतीय के लिए विजय को प्रमाणित करता है। कौन? राजूरा शिलालेख राष्ट्रकूट वंश के राष्ट्रकूट कृष्ण तृतीय के विजय को प्रमाणित करता है। परमार वंश से संबंधित अभिलेखों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है? मालवा क्षेत्र में परमार शासक भोज प्रथम के 12 अभिलेख प्राप्त हुए, बिल्कुल सही है। कहाँ से? धार, भोजपुर, दीपालपुर, मेहंदी। दूसरा है उज्जैन का सिद्धराज अभिलेख, ये भी याद रखना सिद्धराज अभिलेख कहाँ पर है? सिद्धराज अभिलेख उज्जैन में है। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिद्धराज अभिलेख कहाँ है? उज्जैन में है। विक्रम संवत 1195 मालवा क्षेत्र पर चालुक्यों के अधिकार को बताता है। सिद्धराज अभिलेख चालुक्यों के अधिकार को बताता है। तीसरा है परमार शासक अर्जुन वर्मन के शासनकाल में संबंधित शिलालेख धार जिले से तथा ताम्रपत्र पिपलिया नगर से और दो अन्य ताम्रपत्र भोपाल से प्राप्त हुए हैं। परमार शासक जयवर्धन द्वितीय के अभिलेख उदयपुर, बलीपुर पठारी से प्राप्त हुए हैं। ये कथन सही है। परमार शासक जो था वो जयवर्धन द्वितीय नहीं था और ना ही इनके अभिलेख यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगला है काकनाथ बाट क्षेत्र से अशोक का कौन सा अभिलेख प्राप्त हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये। काकनाथ बाट से अशोक का कौन सा अभिलेख प्राप्त हुआ है? संघभेद अभिलेख। आपसे पूछेंगे कि संघभेद अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? काकनाथ बाट। काकनाथ बाट किसको बोलते हैं? सांची से। सांची से ही संघभेद अभिलेख प्राप्त हुआ है। अगला है अशोक के अभिलेख के संबंध में असत्य कथन छांटिए। कसरावद अभिलेख खरगोन में है, बिल्कुल सही है। सारो मारो अभिलेख शहडोल में है, बिल्कुल सही है। कारीतलाई अभिलेख दतिया में नहीं है, ये गलत है। पनगुड़ाड़िया सीहोर में, ये सही है। तो पहला, दूसरा, चौथा सही है, तीसरा गलत है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन थे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.